जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Praveen Kumar Teotia, marathon coach और मैराथन रनर। दोस्तों, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे पास में आप लोगों की कि सर आप हाफ मैराथन का Training Program बना कर दीजिए। तो दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए हाफ मैराथन का Training Program, वो भी बिगनर्स के लिए। बिगनर्स का Training Program है। टेन किलोमीटर का मैं ऑलरेडी आपको Training Program बिगनर्स का दे चुका हूं। आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए 21.1 किलोमीटर यानी कि हाफ मैराथन का Training Program. चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहले मैं आपको समझा देता हूं। इस बार दोस्तों Training Program मैंने लिखा नहीं है, बोर्ड बिल्कुल ब्लैंक है और मैं आपको शुरुआत से समझाऊंगा। चार वीक का मैं Training Program आपको बताने जा रहा हूं। तो वीक वन होगा day one, day two, day three, day four, day five, day six और डे सेवन। चलिए डे वन में दोस्तों जो मैं बताऊंगा आपको वो होगी टेम्पो रन, डे टू में उसकी होगी रिकवरी, डे थ्री में दोस्तों होगी आपकी इंटरवल रन, डे फोर में होगा उसका इजी रन, डे फाइव में दोस्तों आपको क्रॉस ट्रेनिंग और डे सिक्स में दोस्तों होगी आपकी लॉन्ग स्लो डिस्टेंस और डे सेवन दोस्तों आपका रहेगा रेस्ट का। तो शुरुआत करता हूं दोस्तों वीक वन और डे वन में। चलिए दोस्तों टेम्पो रन। टेम्पो रन होती है थोड़ी दोस्तों स्पीड टाइप की रन होती है। फर्स्ट डे में आपको करनी है कम से कम सिक्स किलोमीटर की टेम्पो रन। उसकी रिकवरी के लिए दोस्तों आपको करना होगा एट किलोमीटर स्लो रिकवरी है, इसको मैं थोड़ा सा आपकी स्पीड थोड़ी स्लो रहेगी। इंटरवल रन दोस्तों आपको करने हैं 400 मीटर के छः, 300 मीटर के छः और 200 मीटर के छः। तो टोटल दोस्तों आपकी ये डिस्टेंस भी काफ़ी अच्छी बैठ जाएगी। इजी रन में दोस्तों आपको इजी रन करना है, या तो आप इजी रन 40 मिनट्स तक कर लीजिए या कर लीजिए आप इसमें सेवन किलोमीटर, इजी रहेगा। क्रॉस ट्रेनिंग में दोस्तों आप योगा, क्योंकि जितने भी अच्छे और लॉन्ग डिस्टेंस रनर हैं दोस्तों उनको योगा ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि योगा करने से, प्राणायाम करने से आपकी जो लंग्स की जो कैपेसिटी है, आपके फेफड़ों की जो कैपेसिटी है वो कहीं ज़्यादा बढ़ जाती है। इस दिन आप स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं और स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज भी इस दिन कर सकते हैं। लॉन्ग स्लो डिस्टेंस दोस्तों, अगर हमने इजी रन यहाँ पे सेवन किया है तो लॉन्ग स्लो डिस्टेंस दोस्तों और इजी रन हमने सात था और आपका जो रिकवरी रन था वो आठ था, तो ये इससे डिस्टेंस ज़्यादा होगी, आपकी लॉन्ग स्लो डिस्टेंस रहेगी कम से कम टेन किलोमीटर। और डे सेवन में दोस्तों आपका रहेगा रेस्ट। ये है दोस्तों वीक वन का Training Program. अब हम बात करते हैं वीक टू की। टेम्पो रन हमारा दोस्तों वीक वन में था छः किलोमीटर, वीक टू में दोस्तों ये हो जाएगा एट किलोमीटर। और जो रिकवरी रन है दोस्तों वो हो जाएगी अभी आपकी लॉन्ग स्लो डिस्टेंस की तरह टेन किलोमीटर हो जाएगी। और जो आपका इंटरवल ट्रेनिंग है दोस्तों ये थोड़ा सा अभी इसकी डिस्टेंस थोड़ी बढ़ जाएगी, ये हो जाएगा दोस्तों सिक्स हंड्रेड मीटर के छः, थ्री हंड्रेड मीटर के चार और टू हंड्रेड मीटर के जो स्प्रिंट हैं दोस्तों वो रहेंगे टोटल छः। डिस्टेंस अप्रोक्सीमेट सेम रहेगी, लेकिन इजी रन दोस्तों आपका यहाँ पे बढ़ जाएगा एट किलोमीटर का। और इस दिन आप दोस्तों योगा, स्ट्रेंथन एक्सरसाइज और स्ट्रेचिंग, इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, जो भी आपका फेवरेट गेम है, swimming, cycling, whatever you want to do, you can go for that. और जो आपकी लॉन्ग स्लो डिस्टेंस है दोस्तों ये हो जाएगी आपकी फोर्टीन किलोमीटर। और डे सेवन में दोस्तों आपका रहेगा rest. Week three, week three day one और आपका रहेगा टेम्पो रन। टेम्पो रन थोड़ा सा दोस्तों इसमें अभी बढ़ जाएगा, टेम्पो रन हो जाएगा दोस्तों इसमें अभी टेन किलोमीटर। और रिकवरी रन दोस्तों बढ़ के पहुंच जाएगी आपकी बारह किलोमीटर। और जो इंटरवल रन है डे थ्री का दोस्तों ये हो जाएगा आपका एट हंड्रेड मीटर इंटू सिक्स और four hundred metre into six, two hundred metre into six. Day four, day four में दोस्तों इजी रन, इजी रन में दोस्तों आपका हो जाएगा टेन किलोमीटर। और डे फाइव में आप दोस्तों इजी रन भी कर सकते हैं, आप इसमें थोड़ी सी डिस्टेंस आपको बढ़ानी है तो वो भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन आपकी जो स्पीड रहेगी वो स्लो रहेगी। या आपका कोई फेवरेट गेम है, योग, whatever you want to do, कोई भी एक्सरसाइज वगैरह आप कर सकते हैं। ज़्यादा अपनी बॉडी को पेन नहीं देना है, धीरे धीरे आप इसकी तरफ बढ़े। ये आपका है क्रॉस ट्रेनिंग, सी टी इसका मतलब होता है क्रॉस ट्रेनिंग। स्ट्रेंथन एक्सरसाइज कर सकते हैं, स्ट्रेचिंग कर सकते हैं। डे फाइव में दोस्तों आप योगा, योगा कर सकते हैं। आठ तरह के प्राणायाम हैं, आप प्राणायाम कीजिए ताकि आपकी लंग्स की कैपेसिटी बढ़े। आठ तरह के व्यायाम हैं, आठ तरह के व्यायाम करें और 84 टाइप के दोस्तों आसन हैं। आप 84 तो नहीं कर सकते, कम से कम आप 10 से 12 आसन कर सकते हैं। आप इस दिन योगा को ज़रूर और ज़रूर प्रेफरेंस दें। डे सिक्स में दोस्तों आ गया लॉन्ग स्लो डिस्टेंस। इस दिन करना पड़ेगा दोस्तों आपको 16 किलोमीटर। मैं ग्रेजुअली देखो बढ़ा रहा हूँ, एकदम से मैंने आपकी जो डिस्टेंस है उसको नहीं बढ़ाया है। और डे सेवन में दोस्तों आपका रहेगा रेस्ट। और दोस्तों अब हम आते हैं वीक फोर की तरफ। वीक फोर में दोस्तों टेम्पो रन, टेम्पो रन दोस्तों अभी थोड़ी सी बढ़ा देंगे। टेम्पो रन हो जाएगी दोस्तों इस दिन 14 किलोमीटर। रिकवरी रन हो जाएगी दोस्तों आपकी 16 किलोमीटर। और दोस्तों डे थ्री जो आपका इंटरवल रन है, इंटरवल रन आप इसमें क्या कर सकते हैं, वन किलोमीटर यानी कि 1000 मीटर इंटू आप कर सकते हैं यहाँ पे फोर, और 500 मीटर इसमें कर सकते हैं आप इसके फोर, और 200 मीटर आप कर सकते हैं फाइव। ये आपका रहेगा डे थ्री। डे थ्री में जो आपको बताया जा रहा है ये है दोस्तों इंटरवल। इंटरवल में दोस्तों आपको थोड़ी बहुत पहले, ये स्प्रिंट करने से पहले आपको थोड़ी बहुत रनिंग पहले करनी पड़ेगी ताकि आपकी जो मसल्स हैं वो इस रनिंग के लिए तैयार हो जाएं। डे फोर, डे फोर में दोस्तों ये रहेगा इजी रन। इजी रन रहेगा आपका दोस्तों 14 किलोमीटर। डे फाइव जैसा मैंने बताया योगा, स्ट्रेचिंग, स्ट्रेंथनिंग, प्लस आप जिम भी जा सकते हैं। आप जिम में भी कोई स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज आप कर सकते हैं, थाइज की, अपर बॉडी की, या फिर स्टमक की, या फिर कोर वर्कअप, या फिर आपके थाई वर्कअप, स्क्वाट, लंजेस, और जो भी आपका मन है आप क्रॉस ट्रेनिंग वाले दिन कर सकते हैं। सो डे सिक्स, डे सिक्स में दोस्तों ऑलरेडी हम 16 किलोमीटर पहुंच गए हैं और यहाँ पे भी 16 किलोमीटर हम पहुंच गए हैं। बस कितना बचा हुआ है दोस्तों, आपका बचा हुआ है 21.1 किलोमीटर। इस दिन आपको करना होगा 21.1 किलोमीटर और डे सेवन में दोस्तों आपका रहेगा रेस्ट। तो दोस्तों ये था हमारा 21.1 यानी कि हाफ मैराथन का ट्रेनिंग प्रोग्राम फॉर बिगनर्स। जो भी बिगनर्स हैं वो इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को दोस्तों फॉलो कर सकते हैं। आप देख रहे हैं दोस्तों मेरा YouTube channel Marcos Praveen Teotia.
लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको और किस किस तरह के रनिंग के ट्रेनिंग प्रोग्राम चाहिए, क्योंकि अगर आपने ये ट्रेनिंग प्रोग्राम अगर फॉलो कर लिया है तो आपको 1600 मीटर, 3 किलोमीटर और 5 किलोमीटर आपको कुछ नहीं लगेगा। तो इसी के साथ दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।